Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के इस स्पेशल क्लास में। और आज मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने जा रहा हूं, और वो है, देखिए अभी आ गया अक्टूबर का महीना। अक्टूबर के महीने में भी यदि आपने क्लास ट्वेल्थ physics का पढ़ाई अच्छे से स्टार्ट नहीं किया है तो घबराने की कोई बात नहीं, जब जागो तभी सवेरा। आज मैं आपके लिए एक ऐसा स्पेशल प्लानिंग लेके आया हूं कि आज से ही, यदि आप आज से ही स्टार्ट करते हो तो फोर मंथ में, सिर्फ फोर मंथ में आप 95 प्लस स्कोर कर सकते हो। लेकिन सवाल यह है कि आज जो स्ट्रेटेजी मैं आपके साथ शेयर करूंगा उसके साथ आपको मेरे साथ काम करना होगा। मैं पूरी प्लानिंग आपसे शेयर करता हूं कि किस तरह से हम केवल फोर मंथ में, ओनली फोर मंथ में हम अपने physics क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस को 2024 के एग्जाम के लिए कंप्लीट करेंगे न्यू सिलेबस के पैटर्न पर। जो अभी सीबीएसई बोर्ड ने जो नया सिलेबस हमको दिया है जिसमें बहुत से टॉपिक डिलीटेड हैं, वो सब लेके हम आपसे बात करेंगे। तो आज हम आपसे बात करने वाले हैं score 95 plus only four month, in only four month, सिर्फ चार महीने में आप पा सकते हैं पंचानवे से ऊपर नंबर। लेकिन आपको उसके लिए कैसे प्रिपेयर करना होगा, यदि आप जीरो से भी स्टार्ट करते हैं तो हम आपके साथ हैं, हम कंप्लीट आपको हेल्प करेंगे फोर मंथ में। बस हमारे गाइडलाइन पर और हमारे फुट स्टेप पर आपको चलना होगा। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको सिलेबस के साथ में डिस्कस करूं कि हमारा जो सिलेबस है, देखिए हमारा जो सिलेबस है क्लास ट्वेल्थ के लिए 23-24 के लिए, एक बार आप ध्यान से इस सिलेबस को आप देखो। और ये सिलेबस के हमारे जो टॉपिक हैं, मैं आगे आपको टॉपिक वाइज और किसी वीडियो पर एक एक टॉपिक को लेके जो डिलेटेड पार्ट है उसके लिए मैं अलग से आपसे डिस्कस करूंगा। आप तुम आज मैं ओवरऑल आपसे प्लानिंग कर रहा हूं कि कितने मंथ में हम कितने मार्क्स के सिलेबस को कंप्लीट करके हम फोर मंथ में इस लेवल में पहुंचेंगे। फिर कहां से करना है ये भी मैं आपको बताता हूं। देखिए, तो सबसे पहले आप समझ जाइए यहाँ पर कि जो पहला हमारा यूनिट है जो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक के टू पार्ट हैं, टू चैप्टर हैं। First is electric charges and field and second is electrostatic potential and capacitance. और इसके बाद यूनिट सेकंड हम इसमें इंक्लूड कर लें करंट इलेक्ट्रिसिटी, जिसमें चैप्टर नंबर थ्री में करंट इलेक्ट्रिसिटी का पोर्शन, और सीबीएसई बोर्ड ने इस इतने को 16 मार्क्स का वेटेज का बनाया है। 16 मार्क्स का वेटेज है। और मैं आपको चैलेंज के साथ कहता हूं कि ये 16 मार्क्स का जो टॉपिक है वो प्लस यूनिट नंबर थ्री में magnetic effect of current and magnetism, इसके बाद फिर चैप्टर नंबर फोर का मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म उसका पार्ट है, चैप्टर नंबर फाइव में मैग्नेटिज्म एंड मैटर, ये 17 मार्क्स।
33 मार्क्स। 33 मार्क्स का जो टॉपिक है ये आप वन मंथ में, ये 33 मार्क्स का टॉपिक मैं आपको ओनली वन मंथ में करा दूंगा। अक्टूबर के महीने में ही हम इतना टॉपिक कंप्लीट कर लेंगे। That means हमारी पहले मंथ की जो प्लानिंग है, जो मैं आपको अक्टूबर के लिए बताया, वो सिर्फ अक्टूबर के महीने में हम कंप्लीट ये दो यूनिट, यूनिट फर्स्ट और यूनिट सेकंड को 100% कंप्लीट कर लेंगे। 100% कंप्लीट कर लेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के पैटर्न को भी ध्यान में रख के आगे मैं बात करूंगा कैसे करना है। इसके बाद हम नवंबर में स्टार्ट करें तो नवंबर में यूनिट फोर से स्टार्ट करें, जिसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, और हम इस तरह से डिवाइड भी कर रहे हैं कि इसका जो स्टडी है एक पैटर्न पर है। इसके बाद electromagnetic induction and alternating current, और ये चैप्टर के साथ में हम देखें <clears throat> इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, इतने जो टॉपिक हैं, और साथ में ऑप्टिक्स, ऑप्टिक्स का जो पोर्शन है, तो देखो यहाँ से ये हमारा ऑप्टिक्स का जो पोर्शन है और ऑप्टिक्स के पोर्शन तक ये जो हमारा यूनिट फाइव है, यूनिट सिक्स है, ज़्यादा कंटेंट्स नहीं है, 18 मार्क्स का है, और 18 मार्क्स के कंटेंट्स को हम बहुत आसानी से नवंबर के मंथ में कंप्लीट कर सकते हैं। ये शेड्यूल मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, इस पैटर्न पर मैं आगे आपको पढ़ाऊंगा भी। और इसके बाद फिर आप देखो यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है मॉडर्न physics. तो मॉडर्न physics का जो पोर्शन है nature of radiation and matter से, <clears throat> यहाँ से हमको करना है एटम एंड न्यूक्लियाई। बहुत छोटा सा चैप्टर है जिसमें एटम और न्यूक्लियाई बस दो दो तीन तीन लेक्चर के चैप्टर हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस एंड सेमीकंडक्टर्स। तो ये हम ट्वेल्व मार्क्स का और सेवन मार्क्स का इतना हम कर सकते हैं दिसंबर में। दिसंबर लास्ट तक हम सिलेबस को कंप्लीट करने के बाद, मैंने आपसे बोला था फोर मंथ की प्लानिंग, थ्री मंथ में पूरा मैं आपको पढ़ा दूंगा कंप्लीट इसको ए टू जेड पूरे डेरिवेशन के साथ। और इसके बाद फिर आप देखो सेवेंटी मार्क्स का हमारा सिलेबस कवर हो जाता है। अब जनवरी के महीने में, जनवरी के महीने में हम एक बार रैपिड रिवीजन कर लेंगे और वहां पर हम आपको पढ़ाएंगे कि किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते, that means question practice, complete question practice पर हम बात करेंगे। अब मैं आपको बता दूं कि ये सब हम कहां पर और कैसे पढ़ेंगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो ये सिलेबस मैं आपको कंप्लीट कर रहा हूं यहाँ। देखिए मेरे अनअकैडमी पर फ्री स्पेशल क्लासेस हो रहे हैं। अनअकैडमी पर मेरा जो फ्री स्पेशल क्लास है जिसमें आपको कोई सिंगल रुपीस भी फी पेड नहीं करना है, और वो भी दोनों क्लास के लिए ही है, इलेवंथ और ट्वेल्थ। इलेवंथ वालों के लिए मैं एक और स्ट्रेटेजी बनाऊंगा, अभी मैं तो कंप्लीट ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए बात कर रहा हूं इस क्लास में। तो इस क्लास को आप ज्वाइन करो। ये क्लास का हमारा शेड्यूल क्या है और हम क्या इस क्लास में आपको देने वाले हैं। <clears throat> सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि स्पेशल लाइव क्लासेस होंगे, पूरे क्लास लाइव होंगे।
डाउट सॉल्विंग होगा, <clears throat> लाइव चैट होगा, क्विज होंगे और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को लेके हम आपसे हर क्लास में बात करेंगे कि सीबीएसई बोर्ड में क्वेश्चन आते कैसे हैं, आंसर राइटिंग कैसे करना है। और हमारे क्लास का जो शेड्यूल है वो ये है कि क्लास इलेवंथ हम थ्री डेज लेते हैं वीक में, और क्लास ट्वेल्थ का जो हमारा सिलेबस हम कंप्लीट करेंगे वो है मंडे को, वेडनेसडे को और फ्राइडे को। ये हमारे क्लासेस होते हैं जो आपको फोर टू फाइव पी एम को मिलेगा अनअकैडमी के एप्लीकेशन पर। अनअकैडमी के एप्लीकेशन पर ये हमारा क्लास हो रहा है। इस क्लास को आप ज्वाइन करके सिर्फ फोर मंथ में आपको 95 प्लस के लेवल पर हम तैयार कर देंगे। बस सवाल ये है कि आप रेगुलर क्लास ज्वाइन करो, एक भी क्लास को आप मिस मत करो और जिस तरह से मैं आपको गाइड करता हूं उस गाइडलाइन पर आप चलो, तो अभी आप लेट नहीं हुए हो। एक्चुअल में इंसान कभी लेट नहीं होता जब वो सिंसियरिटी पैदा कर ले अपने अंदर, जब से सोच ले कि आज से मुझे करना है तो कर सकता है। हम आपके साथ हैं, हम आपको इसके लिए कंप्लीट हेल्प कर रहे हैं। आप इस क्लास को ज्वाइन करिए और अपने सीबीएसई क्लास ट्वेल्थ बोर्ड के प्रिपरेशन को physics के लिए हंड्रेड परसेंट श्योर करिए। Okay, thank you, thank you so much.